Hi good evening friends, welcome back. आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए सबसे पहले हम डेटा पॉइंट को डिस्कस कर लें। अगर हम कैश का डेटा देखेंगे तो आपको दिखेगा जो एफ I है आज भी लगभग हज़ार करोड़ के आसपास इनकी कैश में सेलिंग है। वहीं डी I I's की लगभग 1670 करोड़ के आसपास कैश में बाइंग है। तो हम इसको अप्रॉक्सीमेटली 1700 करोड़ रख के चल सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने कैश में जबरदस्त बाइंग किया। अगर हम बात करें डेरिवेटिव के डेटा की तो डेरिवेटिव में आपको दिखेगा कि यहाँ पे जो क्लाइंट है, कुछ क्लाइंट को लगता है मार्केट का सेंटीमेंट वीक रहेगा तो वो शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर रहे थे। कुछ ने यहाँ पे लगभग 6000 के आसपास यहाँ पे लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया। डीआईएस मार्केट को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, वो नहीं चाहते कि मार्केट की क्लोजिंग 17,000 के नीचे हो, तो उन्होंने शॉर्ट कवरिंग की प्लस फ्रेश लॉन्ग पोजीशन बनाई मार्केट को कंट्रोल करने की। यहाँ आपको लगभग चौरासी सौ पचासी सौ के आसपास लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट बनता हुआ दिखेगा एफ I के द्वारा। तो बेसिकली ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, ये जो अपने एशियन एफ आईज है, जैसे सिंगापुर हो गया, हांगकांग के हो गए, तो ये जो एफ आईज है इन्होंने यहाँ पे लॉन्ग किया है और इन्होंने कोशिश की मार्केट को कंट्रोल करने की, तो यहाँ पे ये लॉन्ग करते हुए दिखे। बट प्रॉप डेस्क यहाँ पे अग्रेसिव शॉर्ट कर रहे थे, लगभग तेरह हजार के आसपास इन्होंने शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाया फ्यूचर के अंदर। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो आपको लगभग यहाँ पे 16,000 के आसपास ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज होता हुआ दिखा। अगर आप देखेंगे ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हुआ, प्राइस जो है वो डिक्रीज हुआ, तो यहाँ पे हमें एक शॉर्ट बिल्डअप की तरफ इशारा देखने को मिल रहा है। जो आज फ्यूचर के अंदर पोजीशन बनी है वो शॉर्ट की तरफ इशारा कर रहा है। ऑप्शन के डेटा को कंक्लूड करना बहुत मुश्किल है। आप देख सकते हैं आपको दोनों साइड में पोजीशन क्लोज होते हुए दिखेंगे, ये माइनस का नंबर है, तो हम इसे न्यूट्रल लेके चलेंगे। हम यहाँ पे कुछ भी इसका कंक्लूजन नहीं लेंगे, हम इसे न्यूट्रल लेके चलेंगे। तो अगर हम यहाँ पे डेटा पॉइंट का कंक्लूजन निकालें तो कैश का डेटा हमें एक सेंटीमेंट दे रहा है कि यहाँ पे हमें एक बाइंग सेंटीमेंट देखने को मिली, बट आप देखेंगे मोस्टली हैवी वेट्स में सेलिंग हमें देखने को मिला, तो हम इसे थोड़ा नेगेटिव लेके चलेंगे, थोड़ा कॉन्ट्रा जाना चाहूंगा मैं, आपको दिखेगा। बट आप जब फंड फ्लो को कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो कैश में हैवी वेट में सेलिंग की गई, तो हम इसे थोड़ा नेगेटिव लेके चलेंगे। फ्यूचर का डेटा हमें शॉर्ट बिल्डअप की तरफ इशारा करा तो इसको भी हम नेगेटिव लेके चलेंगे। ऑप्शन का डेटा को हम न्यूट्रल सेंटीमेंट लेके चलेंगे। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पे देखें, प्लस हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एफ आईज है, जो वेस्टर्न एफ आईज है, जैसे यू एस के हो गए या यूरोप के हो गए, कनाडा के एफ आईज हो गए, तो ये सारे एफ आईज है, इनके अभी भी 2,11,000 के आसपास शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट ओपन है। अगर आप long is to short ratio देखिएगा ये 0.13 के आसपास है, जो कि बहुत ही खतरनाक है। आप देखेंगे ये सारे प्री कोविड लेवल के आसपास में ये in fact life time high पे इनका शॉर्ट पोजीशन है। आज तक इतने ज़्यादा शॉर्ट पोजीशन इन्होंने नहीं क्रिएट की है। तो हम यहाँ पे इसको लेके हम जो डेटा पॉइंट का सेंटीमेंट है हम उसे वीक लेके चलेंगे, बट हम सिर्फ डेटा पॉइंट के बिहाफ पे कोई भी trade नहीं लेते, हम प्राइस एक्शन को जरूर देखते हैं। तो चलिए हम प्राइस एक्शन देख ले, प्राइस एक्शन हमें क्या सजेस्ट कर रहा है। हम ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि हमने कल के लिए, आज के लिए क्या प्लान किया था कि हम हमारा आज का trade क्या होगा। हमने प्लान किया था कि अगर NIFTY इस रेंज के नीचे डायरेक्टली अपने को गैप डाउन मिलता है, एक पाँच मिनट का नेगेटिव कैंडल बनता है, तो हम कैंडल के ब्रेकडाउन पे हम शॉर्ट करेंगे। बट हमने शॉर्ट भी किया, वापस से यहाँ लगभग 25 पॉइंट का एसएल था, वो मार्केट ने हमसे ले लिया, एसएल हिट हुआ, इसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली प्राइस एक्शन बना के ऊपर को चला गया।
बट सेकंड हाफ में करीबन ए वन फोर्टी फाइव, वन थर्टी के आसपास हमें एक सेलिंग देखने को मिला। यहाँ पे मैंने शॉर्ट क्रिएट किया, ये स्विंग का स्टॉप लॉस था। इसके बाद आप देख सकते हैं एक मैसिव प्रॉफिट यहाँ पे हुआ। तो जो एक्सपायरी था, क्योंकि हम सेलिंग के साइड पे थे, हमारा बिल्कुल प्लान क्लियर था कि हमें लॉन्ग के साइड का कोई trade लेना ही नहीं है, तो मैंने बाइंग नहीं किया, मैंने यहाँ पे सेल इनिशिएट किया, यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, मैं बाहर हो गया। फिर मैं वेट कर रहा था क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पे लास्ट में एक सेलिंग का प्रेशर आएगा, एक्सपायरी है, तो यहाँ से यहाँ तक बायर को पैसा मिल गया था, सेलर को पैसा नहीं मिला था। सेलर को पैसा मिलने के लिए मार्केट को नीचे आना जरूरी था, तो इस वजह से मैं श्योर था कि हमें सेकंड हाफ में एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा और वापस सेकंड हाफ में एक बहुत ही अच्छा सेलिंग हुआ और बहुत ही मैसिव प्रॉफिट यहाँ पे हुआ। तो ये था हमारा NIFTY का प्लान ऑफ एक्शन जो हमने यहाँ पे आज अचीव किया। आ, कल के लिए हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे अगर हम देखें तो, तो कल के लिए आप क्लियरली देखेंगे NIFTY एक सेलिंग प्रेशर में है। मैं आपको यहाँ पे NIFTY का जो मैं वेव एनालिसिस करता हूँ, बेसिकली मैं यहाँ पे वो ड्रॉ नहीं करता हूँ, मैं ट्रेडिंग व्यू पे उसको ये करता हूँ। तो अगर हम देखें यहाँ पे, मैं ये चार्ट दिखा रहा हूँ आपको, ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड दिखेगा ये चार्ट, बट मैं ऐसे ही एनालिसिस करता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे NIFTY के लिए अब जो मूव आने के चांसेस है, जो एक्सपेक्टेड है, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, NIFTY को इस लो को एक बार रिटेस्ट करना पड़ेगा 16,828 का, यहाँ तक NIFTY इसको रिटेस्ट करेगा। Then after अगर ये इसके नीचे निकलता है, यहाँ सस्टेन नहीं करता, इसके नीचे निकल जाता है तोड़ के, मान लीजिए यहाँ आने के बाद होवर किया, इसके बाद इसके नीचे निकल गया, तो हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिलेगा, मतलब बहुत ही फास्ट और अग्रेसिव सेलिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा। बट दूसरा सिनेरियो ये बनता है कि NIFTY अगर आप देखेंगे तो चांसेस है कि यहाँ से रिट्रेस करके एक ऊपर की तरफ का भी मूव बनाए। तो उस केस में क्या होगा कि यहाँ से ये आपका जो पॉइंट है, हम इसे करेक्शन, NIFTY को एक हम करेक्शन में काउंट करेंगे, फ्लैट करेक्शन, तो ये ए बनेगा, ये आपका जो है ये बी बनेगा, इसके बाद ये सी के लिए तैयारी करेगा। बट अगर NIFTY यहाँ से सीधा निकल जाता है तो ये आपका ए नहीं बनेगा, ये आपका सिर्फ बी रहेगा और ये सी का मूव स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं आपको ये वेव के बारे में मैं आपको फिर कभी समझाऊंगा कि एलियट वेव कैसे काम करता है, अ, क्योंकि काफ़ी लेंदी प्रोसेस है और इतनी जल्दी आप इसे नहीं सीख सकते, ये बहुत प्रैक्टिस करने के बाद मैंने सीखा है, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए मैं चीज़ों को थोड़ा सिंपल करता हूँ। तो हम NIFTY में कल ये करेंगे कि NIFTY अगर मान लीजिए कल कहीं भी अगर इस स्विंग के नीचे निकलता है, ये आज का लो है, इसके नीचे निकलता है, तो हम अग्रेसिव शॉर्ट करेंगे। यहाँ पे निकलने के साथ ही हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, 25 से 30 रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे और हम स्टॉप लॉस को 5 मिनट पे ट्रेल करते चलेंगे। अगर NIFTY बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है, गैप अप खुलने के बाद मैं वापस सेलिंग के लिए ही प्रेफर करूंगा। मान लीजिए NIFTY गैप अप खुलता है, गैप अप खुलने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखता है, तो इमीडिएट शॉर्ट करेंगे, स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। NIFTY यहाँ आएगा पहले, यहाँ क्योंकि ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास है तो ये सपोर्ट का काम करेगा, तो माइट भी यहाँ आने के बाद NIFTY एक दिन यहाँ पे हॉल्ट कर जाए, इसके बाद फिर ब्रेकडाउन दे, या फिर NIFTY फ्लैट खुल के निकला तो हम सीधा सेल करेंगे। तीसरा सिनेरियो ये होता है कि NIFTY अपने को गैप डाउन देखने को मिल जाए, कहीं पे भी 17,000 के आसपास में गैप डाउन देखने को मिल जाए, तो हमारा वही स्ट्रैटेजी होगा, एक 5 मिनट का नेगेटिव कैंडल, ब्रेकडाउन पे शॉर्ट, स्टॉप लॉस ट्रिगर, तो हम बाहर, फिर वो जहां पे भी हमें 5 मिनट पे एक प्राइस एक्शन दिखेगा हम वापस से शॉर्ट इनिशिएट करेंगे।
या फिर NIFTY यहाँ से ऊपर आए, ऊपर आने के बाद इसको हिट करे, सॉरी थोड़ा मैसी हो गया, गैप डाउन खुला, गैप डाउन खुलने के बाद यहाँ आया, यहाँ कुछ इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखा तो हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे। तो हमारा जो प्लान होगा वो सिर्फ शॉर्ट का होगा, मैं अभी भी लॉन्ग के फेवर में नहीं हूँ, तो मैं लॉन्ग के साइड का कोई भी trade आपको एडवाइस नहीं करूँगा। चलिए अब हम यहाँ पे bank NIFTY डिस्कस कर लेते हैं। bank NIFTY में भी आपको सेम सिनेरियो देखने को मिलेगा। आ, हमने यही डिस्कस किया था कि अगर हमें एक पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ, एक नेगेटिव कैंडल बनता है इस स्विंग के नीचे डायरेक्ट खुलने के बाद कैंडल का ब्रेकडाउन होता है तो हम इसको शॉर्ट करेंगे। हमने शॉर्ट किया बट वापस यहाँ आके स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया, trade से बाहर हो गए। सेकंड हाफ में सेम टाइम में आपको bank NIFTY में भी यहाँ पे मोमेंटम मिला होगा। मुश्किल से मुश्किल आपको यहाँ पे पचास से साठ रुपए का स्टॉप लॉस से आपको करीबन 600 पॉइंट का मूव यहाँ देखने को मिला होगा। मैंने दोनों NIFTY bank NIFTY दोनों में अग्रेसिव शॉर्ट किया था यहाँ पे और काफी अच्छा मूव यहाँ पे कैप्चर किया। तो कल के लिए bank NIFTY के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा, तो कल के लिए हम वापस से सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। bank NIFTY अगर इसके नीचे निकलता है तो हम देख रहे हैं कि bank NIFTY यहाँ से दो बार सपोर्ट लेके ऑलरेडी बाउंस कर चुका है। तो ये जो लेवल है 39,400, ये एक क्रूशियल लेवल है। तो हम bank NIFTY को इमीडिएट शॉर्ट नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे। यहाँ से आने के बाद bank NIFTY यहाँ आके सपोर्ट लेगा, सपोर्ट लेकर बाउंस करेगा, then अगर ब्रेकडाउन देता है तो फिर हम इस स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के अग्रेसिव शॉर्ट करेंगे। और bank NIFTY के लिए जो मेरा नेक्स्ट टारगेट है वो लगभग 39,100 के आसपास का टारगेट है। तो यहाँ तक का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर bank NIFTY इसके नीचे निकलता है तो फिर हमें अग्रेसिव सेलिंग देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। और मैं आपको चलिए मैं लेवल आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मैं जो लेवल प्लान कर रहा हूँ मेरे हिसाब से आ, मुझे ऐसा लगता है कि bank NIFTY आने वाले टाइम में आपको अगर मैं दिखाऊं तो ये ज़ीरो परसेंट को टेस्ट करेगा, जो कि आपका 32,290 का लेवल है। तो यहाँ तक आपको bank NIFTY आता हुआ दिख सकता है, बट इग्नोर कीजिए क्योंकि हम इंट्राडे trade करते हैं तो हमें लाइक इंट्राडे के मूव पकड़ने। तो इंट्राडे में अगर bank NIFTY मान लीजिए यहाँ से फ्लैट खुल के नीचे निकलता है और ये प्राइस एक्शन यहाँ पे क्रिएट करता है तो हम इसको शॉर्ट करेंगे और यहाँ स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस वन टू के लिए प्लान करेंगे और पाँच मिनट पे हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे। दूसरा सिनेरियो होता है bank NIFTY अगर अपने को गैप अप मिल जाए, गैप अप मिले, गैप अप मिलने के बाद ऊपर जाने दीजिए, ऊपर जाने के बाद जहां पांच मिनट पे आपको ये प्राइस एक्शन दिखे शॉर्ट कीजिए, स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस वन टू के लिए प्लान करेंगे। पहले यहाँ आके bank NIFTY कोशिश करेगा कि होल्ड करे, then after वापस से ब्रेकडाउन मिलेगा और हमें एक नीचे अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तीसरा scenario bank Nifty gap down खुल जाए, गैप डाउन खुल जाए कहीं पे भी इस लेवल के आसपास डायरेक्टली गैप डाउन खुल जाए। अगर गैप डाउन खुल के एक पांच मिनट का नेगेटिव कैंडल बनाता है तो कैंडल के ब्रेकडाउन पे हम शॉर्ट करेंगे, इसके ऊपर का स्टॉप लॉस, या फिर ऊपर आके कुछ इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखता है तो भी हम शॉर्ट करेंगे। हम लॉन्ग के साइड का कोई भी trade यहाँ पे इनिशिएट नहीं करेंगे। चलिए अब STOCKS डिस्कस कर ले। तो पहला स्टॉक जो चार्ट पे अच्छा लग रहा है टाइटन। टाइटन अगर कल फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद 2520 के ऊपर निकलता है तो हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम आपका सात से आठ रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। वन इस टू टू मिलने के बाद हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे स्विंग पे स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे, जहां तक हमें प्रॉफिट मिले वहां तक हम आगे इस trade को कंटिन्यू करते चलेंगे। अगर नेक्स्ट स्टॉक देखें तो नेक्स्ट स्टॉक है सिप्ला। सिप्ला में हमें एक बाइंग मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो मान लीजिए सिप्ला कल कहीं फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद अगर 870 के ऊपर निकलता है तो हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम चार से पाँच रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम इसको प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो State Bank of India. State Bank of India में आपको दिखेगा कि यहाँ से एक शार्प सेलिंग आया, शार्प सेलिंग आने के बाद ये पुल बैक काफ़ी टाइम तक यहाँ इस रेंज में ट्रेड करता रहा और अब इसका ब्रेकडाउन हो रहा है। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद 510 के नीचे निकलता है तो हम इसको इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। तीन से चार रुपये का स्टॉप लॉस होगा। वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। ये पहले कोशिश करेगा इस स्विंग को रिटेस्ट करने का जो कि four ninety nine, five hundred के आसपास का लेवल है। इसके बाद इन फ्यूचर अगर हम देखें तो ये हमें लगभग चार सौ अस्सी रुपये तक आता हुआ दिख सकता है, क्योंकि ये वेव फिफ्थ का फॉर्मेशन होगा और वेव फिफ्थ का टारगेट चार सौ अस्सी रुपये के आसपास बन रहा है। तो ऑलराइट फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं आपको एंड में जो पाँच और तेरह पीरियड का मूविंग एवरेज है मैं उसका लिंक वहां पे आपको डाल दूंगा, आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए। क्योंकि अगर आप मान लीजिए आपने प्राइस एक्शन को फॉलो नहीं किया, बट अगर आपने यहाँ पे पाँच और तेरह पीरियड का मूविंग एवरेज का ये कॉम्बिनेशन अगर आपने यूज़ किया होता तो भी आपको यहाँ बिल्कुल टॉप पे आपको यहाँ पे सेल सिग्नल मिला और इसके बाद देख सकते हैं ये ट्रेंड कंटिन्यू रहा। तो ये बहुत जैकपॉट सेटअप है, ये आपको हमेशा टॉप पे सेल का सिग्नल देगा और बॉटम पे आपको हमेशा ये बाई का सिग्नल देगा। तो इस, इस सेटअप की यही खासियत है। तो मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, प्लस मैं एंड वीडियो में भी डाल दूंगा, तो आप वहां से भी जाके सेटअप को देख सकते हैं। अगर आप इसको फॉलो करें, आप इस पर कंटिन्यूसली ट्रेड करें तो ट्रेंडिंग मार्केट के लिए ये एक जैकपॉट ट्रेडिंग सेटअप है जहां पे लगभग अस्सी परसेंट का एक्यूरेसी है। आप अगर सौ ट्रेड लेते हैं या दस ट्रेड लेते हैं तो टेन में से एट टाइम्स ये आपके फेवर में होगा। दो बार ऐसा हो सकता है कि शायद स्टॉप लॉस ट्रिगर हो, बट स्टॉप लॉस भी जो ट्रिगर होता है वो बहुत बड़ा नहीं होता, पंद्रह बीस पच्चीस पॉइंट का होता है। तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो को और आप कोशिश कर सकते हैं इसको पेपर ट्रेड कर सकते हैं। Right friends, I hope you enjoyed this video. Thanks for watching, good night.